ओम्नमो हनुमते रुद्रावताराय सर्व शत्रुजंगारणाय सर्व रोग हराय सर्व वशिकरणाय रामदूताय स्वाहा हम पंचुमखी हनुमान की भक्तों कथा सुनाते हैं कैसे पंचुमखी अवतार में हनुमत आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम पंचुमखी हनुमान की भक्तों कथा सुनाते हैं कैसे पंचुमखी अवतार में हनुमत आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम पंचुमखी अवतार करे दुष्टों का संधार हम पंचुमखी अवतार करे दुष्टों का संधार श्रीराम के सच्चे सेवक हैं भक्तों हनुमान आठों सिद्धियां जिनके पास हैं वीर और बलवान पवन पुत्र अंजन के लाला ये कहलाए हैं राम के काज सवारन को ही हनुमत वाए हैं चौदा बरस वनवास को सीता राम लखन जब आए रावन ने छल करके मा सीता को लिया उठाए सिया खोज में राम लखन जब वनवन घूम रहे खोजते खोजते किशकिंधा परवत की ओर गए वानर राज सुग्रीव देख उनको घब राते हैं कैसे पंच मुखी अवतारे में हनुमत आते हैं अम कठा सनाते हैं ये पंच मुखी अवतार तरी गुष्टों का संधार ये पंच मुखी अवतार करी गुष्टों का संधार सोच रहे सुग्रीव दूत कोई बाली के आये दूत भेज कर मेरा वध वो करवाना चाहे कहने लगे सुग्रीव उन्हें ये अपने पास बुलाकर घूम रहे अंजान दोयोधा तपस विवेश बनाकर तुम ब्राम्हन का वेश बनाकर उनके पास जाओ क्या बाली के दूत है दोनों पता लगाकर आओ हनुमान ने फिर तो अपना ब्राम्हन वेश बनाया राम लखन दोनों भाई हैं सच का पता लगाया श्री राम सुग्रीव मित्रता वही कराते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संभाद करिदुष्टों का संभाद श्री राम सुग्रीव मित्रता उन्होंने करवाई बाली कावद कर देते हैं फिर भक्तों रघुराई मा सीता को खोजने की फिर सबने की तैयारी वानर राज सुग्रीव के साथ में वानर सेना सारी किन्तु सोयोजन का सागर राह में आया है लांग सके हनुमान जामवंत ने बताया है भूल गए थे बल अपना जो उनको याद कराया अपने प्रभू के श्री चर्णों में उन्होंने शीश जुकाया सोयोजन का सागर पल में लांग ही जाते हैं कैसे पंच मुखी अवतार में हनुमत आते हैं अम तथा जनाते हैं ये पंच मुखी अवतार करी दुष्णों का संधार ये पंच मुखी अवतार करी दुष्णों का संधार सोयोजन का सागर लांग दिया जपके प्रभुनान अशोक वाटिका में पहुचे हैं राम दूत हनुमान श्री राम की मुद्रिका साथ में लेकर जो आए मा सीता के सामने उसको हनुमान है गिराए देख मुद्रिका श्री राम की माता हर शाई रावन की कोई चाल है ये है सोच के घबराई अपने प्रभु की देख निशानी आसुछ लकवाए कहने लगी यदि राम दूत हो सामने आ जाए पाकर के माता सीता को शीश जुकाते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं अम कथा सनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करी दुष्टों का सम्धार ये पंच मुखी अबतार करी दुष्टों का सम्धार राम दूत को देख के माता बड़ी हरशाई है फनुमान ने मासिता की धीर बंधाई है बोले माता श्रीराम अब शिक्र ही आएंगे इस पाफी की कैद से आपको मुक्त कराएंगे आप किया क्या हो तो मैं थोड़े फल खाता हूँ भूख लगी है मुझको अपनी भूख मिटाता हूँ मा किया क्या लेकर हनुमत फल जो लगे खाने पहरे दार थे बाद में दानवून को लगे भगाने मार मार के हनुमान सब को ही भगाते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं अम कथा सनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संधार पहरे दारों ने बत लाया रावन को आकर अशोत बाटिका में आया एक बड़ा उत पाती वानर सारा बागु जाड दिया और फल भी खाए हैं गए रोकने जो हम भी सब मार भगाए हैं अपने पुत्रक्षै कुमार को रावन ने कहा है जा कर देखो तुम अक्षै वो वानर कौन सा है रावन पुत्रक्षै कुमार है अशोक वाटिका है रामदूत हनमान से किन्तू जीत नहीं पाए अक्षक मार को भी युद्ध में वो मार गिराते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं हम कठा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करी दुष्टों का संधार सुनी कबर जो रावन ने वो प्रोधित बड़ा हुआ पुत्र मेगनात को उन्होंने है आदेश दिया कौन है उतपाती वो वानर उसको मजा चखाओ मृत्य दंड दो जाकर या फिर जीवित पकड़ के लाओ मेगनात फिर बड़ा ही क्रोधित हो करके आया किन्तु युद्ध में हनुमान को हरा नहीं पाया ब्रह्म पाश फिर हनुमान पर उसने छोड़ दिया ब्रह्म पाश में हनुमान ने खुद को वान लिया ब्रह्मा जी का मान यहां हनुमान बढ़ाते हैं कैसे पंच मुखी अवतार में हनुमत आते हैं अम कथा सुनाते हैं यह पंच मुखी अवतार करे दुष्टों का संभार यह पंच मुखी अवतार करे दुष्टों का संभार बना के बंदी हनुमान को में घुनात लाएं क्रोध देख रावण का हनुमत तनिक न घब राएं मृत्यु दंड जो रावण ने उन्हें देना चाहा है युद्ध नीति के विरुद विभीशन ने बतलाया है रावण ने फिर उनके लिए है ऐसी सजा सुनाई पनुमान की पूँच में तो फिर आग है लगवाई पनुमान की पूँच तो भगतो ना जल पाई है घूम घूम कर उन्होंने सारी लंका जलाई है फिर सागर में जाकर अपनी पूँच बुझाते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार कर दुष्टों का सम्धार ये पंच मुखी अबतार कर दुष्टों का सम्धार मासीता के पास मैं फिर से हनुमानु आए बोले मैंने रावन की लंका को दिया जलाए सुनकर के माता सीता भी बड़ी हरशाई है अपनी चूडा मणी निशानी उन्हें थमाई है कहन लगी के मेरे प्रभू श्री राम को दे देना अपना सहन विरहा होती है इतना भी उन्हें कहना लेकर वाग्या माता से वो लोट के है आए देखके चूडा मणी सिया की राम है हरशाई हनुमान को बड़े प्रेम से गले लगाते है कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं हम कठा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संधार ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संधार वक्त विभीशन ने रावन को बड़ा ही समझाया पर रावन ने उनको भी तो मार के लात भगाया प्रभुरम की शरण विभीशन ने आकर ली है विनाश काले विप्रित वुद्धी रावन की भुई है फिर सागर पर से तू वानर सेनन बनवाया शायद काल निकट रावन का अब तो है आया वानर सेना सहित राम ने लंका करी चड़ाई दोनों ही पक्षों में हुई है फिर तो गोर लड़ाई अने को ही यो धारावन के मारे जाते है कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं हम कठा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करी दुष्टों का संधार ये पंच मुखी अबनार कई दुष्टों का संधार मारे कए है रावण के कई बन्धू और भाई अपने भाई अहिरावण की यादू से फिर आई पाताल लोक से अहिरावण को उसने बुलवाया रामर रावण युद्ध का है फिर सारा हाल बताया अहिरावण भक्ती करता था काल भैरवी की बड़ा ही भलशाली दानव और बड़ा ही माया दी अपनी माया का उसने है ऐसा जाल रचाया रात को चुप कैसे है वो श्री राम शिविर में आया राम और लक्ष्मन सोए हुए उसको मिल जाते हैं कैसे पंच मुखी अवतार में हनुमत आते हैं हम कठा सुदाते हैं ये पंच मुखी अवतार करिदुष्टों का संधार, ये पंचु उखी अबनार, करिदुष्टों का संधार माया भी दानव न दिखाई अपनी माया है, राम लखन का करके हरण पाताल मिलाया है उठ गए योधा सारे भगतों जब है भोर भाई, देखा उन्होंने शिवर में लक्ष्मन और राम नहीं हनुमान जी और सुग्रीव को चिन्ता बड़ी हुई, श्री राम और लखन बिना अब होगा युद नहीं जमवन तुन लेके विभीशन के पास आते हैं, अही रावन की होगी चाल वो उन्हें बताते हैं, पाताल लोक में हनुमान फिर तो चल जाते हैं कैसे पंच मुखी अवतार में हनुमत आते हैं, हम कता सुनाते हैं, ये पंच मुखी अवतार करिदुष्टों का संधार विभीशन ने हनुमान को तो दिया सारा भेद बतार अहिरावन तो काल भैरवी की पूजा करता जिनके चरणों में हैं उसने दीपक पांच जलाए और उन्ही पांचों दीपों में उसके फ्रान समाए पांचों ही दीपों को जो एक साथ बुझाएगा अहिरावन का वद्ध विवहियोदा कर पाएगा हनुमान ने अहिरावन का भेद है जान लिया प्रस्थान पाताल लोक को तब ही तो है किया मकर धज्ज थे तहरे पर हनुमान जो आते हैं कैसे पंच मुखी अवतार में हनुमत आते हैं हम कथा सनाते हैं ये पंच मुखी अवतार कर दुष्टों का संधार ये पंच मुखी अवतार कर दुष्टों का संधार मकर ध्वज्ज उन से कहने लगे कौन हो तुम वानर मेरी आज्या के बिना नहीं तुम जा सकते भी तर हनुमान ने पहले तो उन्हें बड़ा ही समझाया ना माने तो हनुमान ने अपना बल लाजमाया मकर ध्वज और हनुमान में भारी उद्ध हुआ किन्तून दोनों में से न कोई भी जीत सका लगे पूछने मकर धज से भज रंगी हनुमान अपना परीचे मुझे बताओ कौन हो तुम बलवान हनुमान का पुत्र मकर धज खुद तो बताते हैं ये पच्च मुखी अबतार में हनुमत आते हैं अम कठा सुनाते हैं ये पच्च मुखी अबतार करिदुष्चों का सम्धार करिदुष्चों का सम्धार हनुमान का पुत्र सयम तो मकर ध्वज ने बताया मकर ध्वज की बातों पर उन्हें यकी नहीं आया कहने लगे की बाल ब्रह्म चारी है सदा हनुमान फिर कैसे हो सकती है भला उनकी कोई संता बोले मकर ध्वज लंका जला कर जब वो आये थे सागर तट पर आकर अपनी पूँछ बुजाए थे हनुमान के पसीने की सागर में भूंद गिरी उसी भूंद को सागर की एक मचली निगल गए उसी भूंद से उत्पन हुआ था राज बताते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं अम कथा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संधार ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संधार हनुमान ने भी फिर अपना परिचै दिया बता मैं ही हूँ हनुमान पुत्र मैं ही हूँ तेरा पिता मकर धज ने उनके चरणों में शीष जुकाया माया भी अहिरावण का भी सारा वेद बताया अहिरावण ही राम लखन को हर के लाया है सब कुछ वही बताया विभी शन जो बत लाया है पांच दीप है काल भैरवी के चरणों में जलते अहिरावण के प्राण है पांचों दीपों में बसते भूगा अंत जो पांचों एक साथ बुझ जाते हैं कैसे पंच मुखी अबतार में हनुमत आते हैं हम कठा सुनाते हैं ये पंच मुखी अबतार करिदुष्टों का संधार सुक्ष्म रूप है अपना फिर तो हनुमान ने बनायां अहिरावण की माया का सब भेद जानना चाहा राम लक्ष्मन की वो बली चड़ाना चाहता है भूजा करके काल भैरवी मा को बुलाता है काल भैरवी की मूर्ती के पीछे चुपे हनुमान अहिरावण और बाकी देत ना भेद सके हैं जान करके पूजा काल भैरवी को जो प्रसाद चड़ाएं चुप कैसे हनुमान उठा कर उसको खाते जाएं पीछे चुपे हुए हनुमान वो जान न पाते हैं कैसे पंच मुखी अवतार में हनुमत आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये पंच मुखी अवतार कर दुष्टों का संधार ये पंच मुखी अवतार कर दुष्टों का संधार हनुमान ने पंच मुखी का फिर अवतार लियां पांचों ही दीपों को है एक साथ में बुझा दियां अहिरावण ने अपनी सारी शक्ति गवाई हैं फिर हनुमान के हाथों उनकी मृत्यू आई हैं अहिरावण का वदकर ने पंच मुखी रूप बनायां एक साथ मेता की पांचो दीकों को जाए बुझाया राम लखन को हैं फिर अपने कांधे पर बिठाए पाता लोक से राम लखन को लेकर के आए ऐसे सेवक श्री राम के माने जाते हैं कैसे पंचुम की अवतार में हनुमत आते हैं हम कता सुनाते हैं ये पंचुम की अवतार करिदुष्टों का संधार ये पंचुम की अवतार करिदुष्टों का संधार हनुमान ने तभी लिया था पंचुम की अवतार क्योंकि अहिरावन का करना था उनको संधार अपनी भुजाओं के पल पर वो बड़ा इतराता था वो ही भुजा उखाडी जिससे बली चड़ाता था हनुमान सा राम भक्त अब तक कोई नहीं हुआ है पंचुम की अवतार इन्होंने उन्ही के लिए लिया है श्री राम के नाम का होता जहां भक्तों गुणगान कहते हैं कि अवश्य ही आते हैं वहां हनुमान राम नाम के कीर्टन में ये स्वयम चले आते हैं कैसे पंचुम की अवतार में हनुमत आते हैं हम कथा सनाते हैं ये पंचुम की अवतार करिदुष्टों का संभार ये पंचुम की अवतार करिदुष्टों का संभार झाल झाल